आपने अभी तक कोलाइडों के विभिन्न गुणों, उनके प्रकारों तथा उनकी प्रकृति को जान लिया है। आइए अब हम जानते हैं हमारे चारों ओर के विभिन्न कोलाइडों को। यदि हम अपने चारों ओर देखें तो अधिकांश पदार्थ हमें कोलाइड रूप में ही दिखाई देते हैं, चाहे हमारा भोजन हो, हमारे वस्त्र हों, घरों में इस्तेमाल होने वाले फर्नीचर हों, हमारा घर हो या फिर समाचार पत्र, ये सभी किसी न किसी प्रकार से कोलाइडों से ही निर्मित होते हैं। आइए अब हम दैनिक जीवन से जुड़ी हुई कुछ रोचक चीज़ों को जानें। क्या आपने सोचा कि हमारे आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो इसके पीछे भी कारण है कोलाइड। जो हमारा वायुमंडल है वो तो वायु यानी कि गैसों से निर्मित है, लेकिन इन गैसों के बीच-बीच में भी कुछ धूल के कण तथा पानी की बूंदें, नमी की मात्रा पाई जाती है और ये धूल और नमी के जो कण होते हैं वो कोलाइडल रेंज में आते हैं और कोलाइड का गुण होता है प्रकाश का प्रकीर्णन करना, और इस वजह से जब सूर्य का श्वेत प्रकाश इन कोलाइड कणों पर पड़ता है तो ये उस प्रकाश का प्रकीर्णन कर देते हैं। अब यहाँ पर सभी कलर का जो रंग है, प्रकाश के रंग है, उनका प्रकीर्णन होता है, लेकिन नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि किस प्रकार के आकार के वे प्रकाश के किरणों का प्रकीर्णन होगा, यह कोलाइड कणों के साइज पर निर्भर करता है। और इसलिए क्योंकि नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए आकाश हमें नीले रंग का दिखाई देता है। अब यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि शाम के समय जो आकाश हमें जब सूर्य क्षितिज पर होता है उस समय आकाश हमें लाल रंग का क्यों दिखाई देता है? तो इसके पीछे भी कारण यही है। हमने जाना है कि जो प्रकाश या कोलाइड का रंग होता है वह केवल कणों पर निर्भर नहीं करता, उसके साथ-साथ इस बात पर भी निर्भर करता है कि प्रेक्षक उसे किस दिशा से या कितनी दूरी से देख रहा है। जब शाम के समय सूर्य क्षितिज पर होता है तो उस समय उससे आने वाले प्रकाश का प्रकीर्णन भी उसी प्रकार होता है जैसे कि दिन में होता है। उस समय भी नीले रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन ही, क्योंकि उसकी तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है, उसके प्रक-, उसका प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन जब शाम के समय सूर्य क्षितिज पर होता है तो उस समय प्रेक्षक यानी कि हमारी दूरी सूर्य से काफ़ी ज़्यादा होती है और इसलिए जो नीले रंग की प्रकाश की जो किरणें होती हैं वो ज़्यादा प्रकीर्णित हो जाती हैं और वो उतनी दूरी तय करके हम तक नहीं पहुंच पाती, जबकि लाल रंग के प्रकाश का उनका प्रकीर्णन कम होता है और उसकी तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होती है तो वो ज़्यादा तेज़ी से हम तक पहुंच पाती है। इसलिए हमारे आँखों तक लाल रंग का प्रकाश पहुंच पाता है और इसीलिए जो क्षितिज है वह हमें लाल रंग का दिखाई देता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो प्रकृति में या आकाश का नीला रंग है वह भी कोलाइड कणों की वजह से होता है। इसके बाद दूसरा उदाहरण हम देखते हैं, कोहरा या धुंध। ये भी एक प्रकार के कोलाइड ही हैं। कोहरा क्या होता है? आप जानते हैं कि हवा में हमेशा नमी की मात्रा होती है और नमी की मात्रा बारिश के दिनों में ज़्यादा हो जाती है जबकि गर्मी के दिनों में कम होती है। जब ठंड के दिनों में ये नमी की मात्रा उसी अवस्था में निलंबित जो पानी की छोटी-छोटी बूंदें होती हैं वो हवा में ही ठंड की वजह से जम जाती हैं, तो उस समय हमें कोहरा दिखाई देता है। और इसी तरह से हम देखें बादल, बादल भी एक प्रकार के कोलाइड हैं, ये एक प्रकार के एरोसॉल हैं, यानी कि इसमें हवा में पानी की बूंदें जब इकट्ठी हो जाती हैं तो उसे हम बादल कहते हैं। और इसीलिए जब ये बादल जहाँ पर ये डिस्चार्ज होते हैं, ये इनका आवेश समाप्त हो जाता है, वैसे ही जब ये पूरी बूंदें इकट्ठी हो जाती हैं और इकट्ठी होने की वजह से फिर जब ये नीचे बारिश के रूप में गिर जाती हैं। इसी तरह से हम देखें कि जब दो विभिन्न आवेश वाले बादल होते हैं, जब आपस में टकराते हैं, यानी कि एक धनावेशित बादल है और या ऋणावेशित बादल है, जब वो आपस में टकराते हैं तब भी वो एक दूसरे के चार्ज को उदासीन कर देते हैं और इस वजह से वहाँ पर बारिश हो जाती है। इसी का, का कोलाइडल गुण का उपयोग करते हुए हमने देखा कि कृत्रिम वर्षा भी कराई जाती है। जब जहाँ पर बादल होते हैं लेकिन हवा की वजह से वो दूसरे दूर स्थान पर चले जाते हैं और इस लिए कभी-कभी किसी स्थान पर बारिश ही नहीं होती और इसलिए वहाँ पर कृत्रिम रूप से बारिश करानी पड़ती है। उसके लिए क्या करते हैं, जो बादल होते हैं उस पर जिस प्रकार का चार्ज होता है उससे विपरीत चार्ज वाले विद्युतीय कणों, विद्युतीय धूल के कणों को का छिड़काव उस पर कर दिया जाता है, जिससे बादल का जो चार्ज है वह उदासीन हो जाता है और बादल वहीं पर बारिश के रूप में गिर जाते हैं। इसी तरह से विभिन्न कोलाइडल सॉलों को, खासकर जो सिल्वर के आयोडाइड हैं, इन सॉलों का उपयोग भी एरोप्लेन के माध्यम से बादलों पर विपरीत आवेश वाले सॉल का स्प्रे कर देने से यहाँ पर जो बादलों का आवेश है वह समाप्त हो जाता है और वह बारिश के रूप में नीचे गिर जाते हैं। इस तरह से साल का उपयोग करके, उनका स्प्रे करके कृत्रिम बारिश भी कराई जाती है। इसके बाद हम देखें हमारे खाद्य पदार्थ। तो आपने विभिन्न उदाहरणों के द्वारा अब तक समझ ही लिया है कि हमारे खाद्य सामग्री में आने वाली बहुत सी चीज़ें, या कि दूध, मक्खन या जो फलों के रस उपयोग करते हैं, आइसक्रीम, ये सभी किसी न किसी प्रकार के कोलाइड ही होते हैं। इसके अलावा हम देखें हमारा रुधिर, यह भी एक कोलाइड है। रुधिर मुख्य रूप से एक एल्युमिनाइड पदार्थ जो कि एक प्रोटीन होता है, जो कि प्लाज्मा में पाया जाता है, उसका एक कोलाइडी विलयन है, जो कि नेगेटिवली चार्ज ऋणा ऋणावेशित होता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब हमें कहीं कट लग जाती है, चोट लग जाती है और रक्त ब्लीडिंग होने लगती है, तो उस समय हम वहाँ पर यदि फिटकरी घिस दें या फेरिक क्लोराइड का उपयोग करते हैं तो कुछ समय में ही वहाँ पर रक्त का थक्का बन जाता है, ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है। वो इसलिए क्योंकि जो ऋणावेशित सॉल है वो एल्बुनाइट पदार्थ है, जो ऋणावेशित सॉल है, जब हम उसमें फिटकरी को रगड़ते हैं तो फिटकरी में पोटेशियम फिटकरी का आप सूत्र जानते हैं, यहाँ पर K two S O four L two S O four twenty four H two O, यानी कि यहाँ पर जो धनावेशित आयन होता है, एल्यूमिनियम थ्री प्लस आयन होता है, वह वहाँ पर विद्युत अपघट्य की भांति उपयोग होता है उसका, और वह ऋणावेशित सॉल को उदासीन कर देता है, जिससे वो ब्लड वहीं पर स्कंदित हो जाता है और स्कंदित होने की वजह से वहीं पर वह जम जाता है, जिससे हमारी ब्लड वेसल सील हो जाती है और रक्त का बहना रुक जाता है। यही क्रिया फेरिक क्लोराइड के द्वारा भी होती है। इसके बाद हम देखें कि मृदा, मृदा जो भूमि की ऊपरी परत होती है और जिसमें ह्यूमस की मात्रा भी पाई जाती है और इसीलिए यह उर्वर होती है, है ना, इसकी इसमें उपजाऊपन पाया जाता है। ये मृदा भी एक प्रकार का कोलाइड ही होती है और इसमें जितनी ऑर्गेनिक पदार्थ यानी कि ह्यूमस की मात्रा जो होती है वह एक रक्षी कोलाइड की भांति कार्य करती है। और मृदा में कोलाइडल प्रकृति होने की वजह से ही इसमें जल को या पोषक पदार्थों को अधिशोषित करने का गुण पाया जाता है, जो कि कोलाइडों का एक विशेष गुण है। इसके बाद आपने ज्योग्राफी में भी पढ़ा होगा, है ना, कई बार प्रश्न पूछे जाता है डेल्टा। हम्म, डेल्टा किस प्रकार से निर्मित होता है। तो सबसे पहले तो ये आप देखें कि डेल्टा कहाँ पर निर्मित होता है। डेल्टा जब जहाँ पर नदियाँ समुद्र से मिलती हैं उस स्थान पर डेल्टा का फॉर्मेशन होता है। डेल्टा एक उथली हुई सतह, भूमि की सतह ही है। तो यहाँ पर ये निर्मित किस प्रकार से होती हैं? जब नदियों के द्वारा विभिन्न प्रकार के क्ले, मिट्टी, मृदा या फिर ह्यूमस जो पदार्थ हैं वो जो कि वो कोलाइडल प्रकृति के हैं और जिनमें कि ऋण, ऋणावेश पाया जाता है। जब ये नदी के साथ बहते हुए समुद्री किनारे तक पहुंचते हैं तो यहाँ पर आप जानते हैं कि समुद्र में विभिन्न प्रकार के साल्ट पाए जाते हैं जो कि विद्युत अपघट्य की भांति कार्य करते हुए इन ऋणावेशित कोलाइडल पदार्थों को स्कंदित कर देते हैं और जैसे ये स्कंदित होते हैं उसी ये नीचे तुरंत अवक्षेप के रूप में सेटल डाउन जमा होते जाते हैं। जब ये पदार्थ वहाँ पर जमा होते जाते हैं तो एक समय के बाद ये जल के से ऊपर आ जाते हैं, यानी कि ये एक मैदान का रूप धारण कर लेते हैं। और चूंकि मैदान का रूप धारण कर लेते हैं इसलिए आने वाली जो नदी है वह अब दो भागों में, क्योंकि बीच में स्थल ऊंचा हो गया है तो उसका वो दो भागों में बंटकर फिर समुद्र से मिलती है। तो इस तरह आप देखेंगे कि एक त्रिकोणाकार, है ना, एक ट्रायंगल शेप स्थल बन जाता है जिसे ही हम डेल्टा कहते हैं। और चूंकि यहाँ पर नदियों के द्वारा लाया गया बहुत सा उपजाऊ पदार्थ, ह्यूमस की मात्रा, खनिज लवण यहाँ पर डिपॉजिट होते हैं, इकट्ठे हुए होते हैं, इसलिए ये जो डेल्टा की जो भूमि होती है बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है। आपने सुना ही होगा, ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, सुंदरवन का डेल्टा, है ना, ये सभी काफ़ी उपजाऊ भूमि के रूप में होते हैं। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि हमारे दैनिक जीवन में जो बहुत सी क्रियाएं हो रही हैं वह भी कोलाइड की वजह से ही होती हैं। आइए अब हम जानते हैं कोलाइडल पदार्थों के कुछ अनुप्रयोग या कुछ कहाँ कहाँ पर इनका हम उपयोग करते हैं। आपने जाना कि कोलाइडल पदार्थों में विशेष गुण पाए जाते हैं और इनके विशेष गुणों का उपयोग हम अपने विभिन्न क्षेत्रों में करते हैं। तो आइए जानते हैं कि हम इन कोलाइडों का किन-किन औद्योगिक क्षेत्रों में या दैनिक जीवन से जुड़े हुए क्षेत्रों में इनका उपयोग हम करते हैं।
सबसे पहला उपयोग है धुएं का विद्युतीय अवक्षेपण, और जो कि हमारे पर्यावरण के दृष्टि से भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप सभी जानते हैं कि विभिन्न जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उसमें से निकलने वाला धुआं, जिसमें कि कार्बन के कण होते हैं, आर्सेनिक के ऑक्साइड होते हैं, सल्फर के ऑक्साइड होते हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी घातक होते हैं। अतः इन इनको शुद्ध करने के लिए ये निकलने वाले धुएं को सीधे वायु में न डालकर एक कक्ष में डाला जाता है और जो जिसमें हम जानते हैं कि जितने भी ये कार्बन और आर्सेनिक के सल्फाइड होते हैं ये ऋण आवेशित होते हैं। तो यहाँ पर जितनी अशुद्धियाँ होती हैं ये ऋण आवेशित होती हैं। अतः यहाँ पर जो यहाँ पर अवक्षेपक होते हैं, जिसे हम कॉट्रेल अवक्षेपक कहते हैं, वहाँ पर इलेक्ट्रोड लगे होते हैं जिन पर विपरीत आवेश होता है। को जो यहाँ पर धूल धुएं के कण होते हैं उनसे विपरीत आवेश उनमें पाया जाता है। तो जैसे ही ये कार्बन या आर्सेनिक के जो इन पर वायु भेजी जाती है, अशुद्ध वायु, तो वहाँ पर ये डिस्चार्ज हो जाते हैं और डिस्चार्ज होने के बाद वैसे ही ये नीचे अवक्षेप के रूप में नीचे गिर जाते हैं, जबकि छनी हुई वायु बाहर निकल कर जाती है। तो इस तरह से इस प्रकार का जो क्रिया है उसे हम कॉट्रेल अवक्षेपक कहते हैं, जो प्रायः आजकल सभी इंडस्ट्रीज में लगाया जाता है। दूसरा है पेयजल का शुद्धिकरण। ये तो हमारे पुराने समय से हम करते आए हैं कि जब भी जो पानी में निलंबित अशुद्धियाँ होती हैं, जो तैरती हुई अशुद्धियाँ हमें दिखाई देती हैं, जिस पे हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है, ऋण आवेश होता है, यदि हम इसमें फिटकरी मिला देते हैं और कुछ समय के बाद उसे देखते हैं तो चूँकि फिटकरी में धनावेश होता है, वह एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह कार्य करता है और इस निलंबित अशुद्धियों को डिस्चार्ज कर देता है। और आप जानते हैं कि जो कोलाइड का ये जो निलंबित अशुद्धियाँ होती हैं, जैसे इनका चार्ज समाप्त होता है, ये नीचे सेटल डाउन हो जाती हैं और इस तरह से ऊपर जो पानी है वो बिल्कुल शुद्ध हो जाता है। इसी तरह से अब हम देखें औषधियाँ। अधिकांश औषधियाँ कोलाइडल प्रकृति की ही होती हैं, क्योंकि हम जानते हैं जो कोलाइड होते हैं उनका पृष्ठ क्षेत्र अधिक होता है और इसलिए जब इनका उपयोग इन कोलाइडल रूप में हम दवाइयों का उपयोग करते हैं तो हमारे शरीर में उसका प्रभाव ज़्यादा होता है, इनका स्वांगीकरण ज़्यादा अच्छे से हो पाता है और इसीलिए बहुत सारी औषधियाँ कोलाइडल प्रकृति के रूप में उपयोग में लाई जाती है। कुछ उदाहरण हम देख सकते हैं, जैसे कि आँखों का लोशन होता है, है ना, जिसे हम ऑर्जिरोल कहते हैं। ये ऑर्जिरोल सिल्वर का ही एक सॉल होता है। इसी तरह से जो हैजा या कालाजार के इलाज के लिए उपयोग में लाया जाता है, यह एंटीमनी का एक सॉल होता है।
इसी तरह से अंतरपेशीय इंजेक्शंस के रूप में गोल्ड सॉल्ट का उपयोग भी किया जाता है। इसके अलावा हम एसिडिटी के को दूर करने के लिए जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या दूधिया मैग्नीशिया जिसे हम कहते हैं उपयोग करते हैं, वो भी एक प्रकार का इमल्सन ही होता है। इसके अलावा आपने देखा जो कॉड लिवर ऑयल है, ये भी एक प्रकार का कोलाइड ही होता है। इसके बाद हम देखें कि एक महत्वपूर्ण जो इंडस्ट्री है वो है चर्म या लेदर इंडस्ट्री। लेदर इंडस्ट्री में जो चर्म या लेदर का टैनिंग की जाती है वो भी एक प्रकार से कोलाइडल गुणों के आधार पर ही की जाती है। हम जानते हैं कि जो जंतुओं की खाल होती है वह कोलाइडल प्रकृति की होती है और उस पर पॉजिटिव चार्ज पाया जाता है। जब इस कोलाइडल, और वो काफ़ी नरम होती है, जो पशुओं की खाल होती है काफ़ी नरम होती है, जब इसको टैनिक पदार्थों पर डाला जाता है, जैसे कि किसी बायोमोलिक्यूल्स में डाले जाता है या फिर यहाँ पर पॉलीफेनोलिक कंपाउंड्स में डुबाया जाता है जिस पर ऋणा ऋणावेश होता है, तो ये दोनों के धन आवेश और ऋण आवेश आपस में एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं और यहाँ पर भी एक प्रकार की म्यूचुअल कोएगुलेटिंग प्रक्रिया होती है और इस तरह से ये दोनों आपस में जुड़ जाते हैं वहाँ पर, और जो हमारा चर्म है, जो लेदर है, वो काफ़ी कठोर हार्ड हो जाता है और जिससे विभिन्न प्रकार की चीज़ें बनाई जा सकती हैं। इसी प्रकार से साबुन की या डिटर्जेंट की जो प्रक्षालन प्रक्रिया आपने पहले ही समझ ली है, वह भी मिसल फॉर्मेशन, यह भी कोलाइडों के गुणों को ही दर्शाता है। इसके अलावा अपने आजकल बहुत कम उपयोग में लाया जाता है, जो पहले कैमरे उपयोग में लाए जाते थे उसमें जो रील उपयोग में लाई जाती है ना, वो सेल्यू सेलुलाइड पदार्थ से निर्मित रील होती है, लेकिन उसमें जो कोटिंग की जाती है वह एक कोलाइडल पदार्थ की होती है और वह कोलाइडल पदार्थ होता है सिल्वर ब्रोमाइड का जिलेटिन में बना हुआ कोलाइड, और जिसकी कोटिंग कर दी जाती है, जो कि क्योंकि सिल्वर ब्रोमाइड जो है प्रकाश के प्रति सुग्राही होता है और जिसका उपयोग फोटो लेने के लिए कैमरे में रील के रूप में किया जाता था। इसी के बाद हम देखें रबड़ उद्योग। रबड़ उद्योग भी हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण औद्योगिक महत्व का होता है। रबड़ आप जानते हैं जो प्राकृतिक रबड़ होता है वह रबड़ के जो पेड़, बड़े-बड़े पेड़ होते हैं उनसे प्राप्त किया जाता है। जब उसमें कट कर देते हैं तो एक दुधिया सा पदार्थ लेटेक्स निकलता है और ये जो लेटेक्स होता है ये भी एक प्रकार का कोलाइड है जिस पर नेगेटिव चार्ज पाया जाता है। इसमें कुछ विशेष प्रकार के विद्युत अपघट्य को मिलाकर इनका स्कंदन कर लेते हैं और ये जो स्कंदित पदार्थ होता है, जो अवक्षेप के रूप में पदार्थ प्राप्त होता है, उससे ही रबड़ निर्मित होता है या वही रबड़ होता है। इसके अलावा हम देखें और भी हमारे दैनिक जीवन से जुड़ी हुई बहुत सी उपयोग की वस्तुएं जैसे कि पेंट है, स्याही है, या फिर बहुत सारे जो हमारे सिंथेटिक प्लास्टिक होते हैं, बहुत से लुब्रिकेंट्स होते हैं, सीमेंट हैं, ये सभी किसी न किसी प्रकार के कोलाइड हैं या फिर कोलाइडों से निर्मित होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कोलाइडल का संसार कितना विस्तृत है और हमारे दैनिक जीवन से जुड़ी हुई बहुत सी चीज़ों या औद्योगिक क्षेत्र के लिए ये कितना महत्वपूर्ण है।